Namaskaar doston, अगर आपके फ़ोन की internal storage में कोई फ़ोटोज़ वगैरह पड़ी हैं या वीडियोज़ वगैरह पड़े हैं और आप उनको ट्रांसफ़र करना चाहते हैं SD card में अपना internal storage खाली करने के लिए या जिस भी कारण से, तो वो कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एक फ़ाइल मैनेजर नाम का एक एप्लीकेशन दिख जाएगा, आप उसको ढूंढ लीजिए अपने फ़ोन में और इसको ओपन करिए। इसको ओपन करने के बाद अगर आपके में इस टाइप का इंटरफेस आ रहा है तो आप यहाँ पर क्लिक करिए, अदरवाइज़ आपके में डायरेक्टली इस टाइप का इंटरफेस भी आ सकता है अगर दूसरे फ़ोन से आपके तो। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। अब आपको जिसको भी, जिस भी फोल्डर को या जिस भी फाइल को ट्रांसफ़र करना है, फॉर एग्जांपल अगर आप फ़ोटोज़ ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको ये डी सी I am नाम से एक फ़ोल्डर दिख जाएगा। ओके, इसको आपको सेलेक्ट करना है और जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपको इसमें जो भी आप वगैरह फ़ोटो वगैरह खींचते होंगे अपने कैमरे से वो सब यहाँ पे आ जाती होंगी, आप जैसा देख सकते हैं। अब अगर आपको किसी पर्टिकुलर फोल्डर को करना है ट्रांसफ़र तो आप उसको सेलेक्ट करिए, और अगर पूरे ही अगर फोल्डर को करना है तो आप उसको सेलेक्ट करिए। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे ये इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक मूव का ऑप्शन दिखेगा। अब आप इस मूव वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करिए। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे इसमें आपको करना क्या है, एक तो SD card वाला ऑप्शन ये सेलेक्ट कर लेना है। ओके, जैसे ही SD card वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे आपके सामने बहुत सारे फोल्डर्स आएंगे जो आपके SD card में बने रखे होंगे, और इसमें से आपको जिस भी फोल्डर में वो मूव करना है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल ये ऊपर डी सी I am नाम से फोल्डर है, हम इसी में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको करना है क्लिक पेस्ट पर। ओके, पेस्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे मूविंग चल रहा है। जैसे ये मूविंग ये कंप्लीट हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, यहाँ पे ये क्या थे आपके फ-, internal storage से उठ के यहाँ पर SD card में आ जाएगी। ओके, तो I hope कि आप जान गए होंगे कि कैसे internal storage से कोई भी फ़ोटो या वीडियो वगैरह आप SD card में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।